तुम घर जाओगे, इस सेंटेंस को english में ट्रांसलेट करेंगे आज की इस वीडियो में, और इसी से संबंधित और भी सेंटेंसेस को english में ट्रांसलेट करेंगे, जैसे कि तुम घर नहीं जाओगे, क्या तुम घर जाओगे। तो पहले हम देखते हैं सेंटेंस के अंत में क्या है, इसमें है जाओगे। तो जब हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ गा गे गे आता है, ऐसे सेंटेंस futureindefinitense का सेंटेंस होता है। तो ये है अफर्मेटिव। तो futureindefinite के अफर्मेटिव को english में ट्रांसलेट करने का स्ट्रक्चर होता है। पहले लिखते हैं सब्जेक्ट, और इस सेंटेंस का सब्जेक्ट है तुम। तो पहले हम लिखेंगे तुम की english you, उसके बाद हम लिखेंगे शैल या विल में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब, तो यू के साथ विल लगता है। उसके बाद हम लिखेंगे वर्ब, वर्ब इसमें जाओगे यानी कि जाना की english गो लिखेंगे। उसके बाद हम लिखेंगे घर की english होम। या आप देखिए यहाँ पे होम है तो होम से पहले टू नहीं लगता है। तुम घर जाओगे की english you will go home, you will go home. तो चलिए जानते हैं कि यदि सेंटेंस नेगेटिव हो, मतलब कि यदि सेंटेंस होता कि तुम घर नहीं जाओगे, विल के बाद नॉट लगता, you will not go home, तुम घर नहीं जाओगे, you will not go home. क्या तुम घर जाओगे, इसकी english will you go home, will you go home. यहाँ पे पहले विल क्यों आया है, क्योंकि इंट्रोगेटिव का ये नियम है, यदि सेंटेंस के स्टार्टिंग में क्या होता है तो क्या की मीनिंग नहीं लिखते हैं, पहले शैल या विल, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट। तो दोस्तों मिलते हैं english translation के नेक्स्ट वीडियो में। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching.